Hi everyone, welcome to ProFound IAS DNA. आज 14 JUNE 2023 के G N, DNA में आपका स्वागत है। आज हम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं related to the Supreme Court judgment in the recent tax laws. इसके अलावा जो, अ, इंडिया कनाडा रिलेशनशिप है उसको लेकर हम लोग बात करेंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और बहुत सारे छोटे बड़े आर्टिकल हैं जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़ें, आ, हम कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के बारे में आपको बताना चाहते हैं जो हमारा ProFound IAS का इनिशिएटिव है। Foundation कोर्स है 2024-25 के लिए, 1 ईयर कंप्लीट कवरेज मिलेगा UPSC PCS 2024 के लिए। इसके अलावा क्वालिटी आंसर राइटिंग सेशंस होंगे, Test Series वगैरह है। इसके अलावा UPSC Geography Optional 2024-25 के लिए है, इसमें कंप्लीट कवरेज है पेपर 1 एंड 2 दोनों का, और इसमें फिजिकल ह्यूमन ज्योग्राफी दोनों हम लोग कवर करेंगे। आ-, आंसर राइटिंग सेशंस होगा। Comprehensive course for UPSC mains mission 500 plus, इसमें हम लोग जो है ethics, internal security, IR, polity and governance, art and culture, इन सब के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इन तीनों कोर्सेज के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, अ, डाल दिया है, उसको आप क्लिक करके एक्सेस ले सकते हैं। इसके अलावा ProFound IAS का जो ऐप है उसको भी आप इस क्यूआर कोड के थ्रू जा सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक भी शेयर कर दिया है। ठीक है। Tax laws in the shadow of higher judiciary. अब देखिए सर, ये जो एडिटोरियल है ना, ये, आ, यूपीएससी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके जो एग्जाम्पल है वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, समझ में आ रहा है। अच्छा, जिनका जो कॉमर्स बैकग्राउंड है उनको एग्जाम देना होगा तो उसके लिए भी, उसके लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाएगा। और जिनका यूपीएससी पेपर, जिनको जीएस पेपर 3 मेंस लिखना है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। कुछ एग्जाम्पल्स अगर उतने ज़्यादा मत इलेबोरेट करिएगा, लेकिन ओवरऑल जो है जुडिशरी के बारे में ये बात कही गई है इस आर्टिकल में, तो कॉमर्स ऑप्शनल और जीएस पेपर 3 के लिए ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब जरा पता करते हैं कि आर्टिकल क्या कह रहा है। देखिए, सबसे पहली बात, आर्टिकल 265 ऑफ the Indian Constitution जो है वो ये कहता है कि कोई भी टैक्स तब तक लेवी नहीं किया जा सकता जब तक उसे अथॉरिटी ऑफ लॉ ना कहे। यानी कि अगर उस, कोई भी लेजिस्लेचर जब तक नहीं कहेगा तब तक आप कोई भी टैक्स लेवी नहीं कर सकते। पॉइंट नंबर 1, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट बात कि आर्टिकल 265 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है। देखिए, कहता है article 265 of the constitution says that tax may be imposed only with the authority of the law. Tax जो है वो केवल अथॉरिटी ऑफ द लॉ से ही इंपोज किया जा सकता है। पहली बात इन्होंने ये कहा है। और दूसरी बात इन्होंने कहा है कि a tax, uh, a tax should have a definite principle of sureness. Definite principle of sureness का क्या मतलब है, इसको जरा समझने की कोशिश कीजिए। मतलब टैक्स जो होना चाहिए वो बेसिकली उसमें, उसमें, वो उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए और वो प्रिडिक्टेबल होना चाहिए। कैनन ऑफ टैक्सेशन भी है कि कन्वीनियंट होना चाहिए, श्योरिटी होनी चाहिए, सर्टेनिटी होनी चाहिए।
तो टैक्सेशन को लेकर हमारे भारत में ये दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात कि बिना अथॉरिटी ऑफ लॉ के आप कोई टैक्स इंपोज नहीं कर सकते, कोई भी टैक्स इंपोज नहीं कर सकते। दूसरी बात, इन्होंने कहा है कि भाई जो टैक्स होना चाहिए वो क्लियर होना चाहिए, कंसिस्टेंट होना चाहिए और प्रिडिक्टेबल होना चाहिए। दो बातें इन्होंने कहा कि भाई दो बातें आप ध्यान रखिए। इन्होंने कहा है कि रिसेंट जो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आए हैं वो इन दोनों ही बातों को निगेट करता है, ये आर्टिकल कह रहे हैं। इस आर्टिकल के हिसाब से इन्होंने कहा कि हाई कोर्ट के जजमेंट्स ने इन दोनों बातों को अपहोल्ड किया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट ने निगेट किया है। अब ये ऐसा क्यों कह रहे हैं, इनको समझने की कोशिश कीजिए। इन्होंने कहा कि भाई इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, ठीक है, उसमें ये लिखा हुआ है, ध्यान सुनिएगा सर, उसमें एक आर्ट सेक्शन 153 है। वो कह रहे हैं क्या कि मान लीजिए कोई रेवेन्यू ऑफिशियल आता है, आईआरएस या कोई भी आदमी रेड मारने आता है किसी अथॉरिटी पर, तो उस रेड में जो जो चीज़ें आपके मिली है, जो जो चीज़ें, जो सब्जेक्ट मिला है, आप तभी उस पर एक्शन ले सकते हैं। जिन मान लीजिए एक आईआरएस ऑफिसर है, वो किसी के घर गया, उसने वहाँ पर सीजर किया, सर्च एंड सीजर लगाया, उसमें बहुत सारे सामान मिले, तो उस सामान के बदले उस आदमी को तभी चार्ज हम कर सकते हैं यदि हम डेफिनेटली ये बात कह दें कि वो सामान उसी घर वालों के लिए जो है, उसी घर वालों को बिलोंग करता है, तभी हम जाकर इन पर एक्शन ले सकते हैं। बाद में इन्होंने कहा कि ये कभी कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है कि सर्च एंड सीजर में कि सामान जो है आप बता पाएँ कि वो उसी मतलब उसी फैमिली से बिलोंग करता है, क्योंकि इसमें आर्टिकल में क्लियरली लिखा हुआ है, देखिए लिखा हुआ section 153 allowed the revenue to proceed against third parties to search if material seized, money, bullion, jewellery और books of accountancy belong to belongs और belong to a person other than the one who was subject to the search. तो आप तभी जाकर आप उस मतलब अगर आपने सर्च एंड सीजर किया तो अगर आपको पता चलता है कि सब्सटेंशियल अमाउंट जो उसी आदमी से बिलोंग करता है, तभी जाकर आप सर्च एंड सीजर कर सकते हैं आगे जाकर। या मान लीजिए कोई किसी के यहाँ सोना चांदी मिला, आपको जो है पता चला कि ये जो है किसी थर्ड पार्टी का है, तो आपको पता होना चाहिए कि बिल्कुल कंक्लूसिव कि वो उसी थर्ड पार्टी से बिलोंग करता है, तभी जाकर आप उसके घर पे भी सर्च एंड सीजर कर सकते हैं। ये बात करता है। फिर 2015 में इस आर्टिकल में चेंजेस आए, उन्होंने कहा कि बिलोंग टू से हटाकर इन्होंने सब्जेक्ट मैटर में कुछ बदलाव लाया और फिर कहा क्या कि पर्टेन्स और पर्टेन्स टू लिख दिया। समझ में आ गया? अब देखिए क्या प्रॉब्लम ये नहीं है कि क्या हुआ है अमेंडमेंट के बाद, सवाल ये उठता है कि ये जो न्यू अमेंडमेंट जो 2015 में आया सेक्शन 150 क्लॉज 3 में, क्लॉज 6 सी में, वो क्या रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई होगा क्या? तो हाई कोर्ट ने बोला था कि रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया हाँ रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई होगा, जबकि 2015 के अमेंडमेंट में ऐसा कुछ भी नहीं किया गया था। और 2015 के जो अमेंडमेंट किया गया था 153 क्लॉज सी में, वो रेट्रोस्पेक्टिव बात नहीं लिखी गई, तो उसमें सब्जेक्ट मैटर बदला गया था, समझ में आ गया? तो उसमें रेट्रोस्पेक्टिव नेचर का बात आना ही नहीं चाहिए था। ये तो कोई लॉ रेट्रोस्पेक्टिव है या नहीं है ये कौन डिसाइड करेगा? ये तो अथॉरिटी डिसाइड करेगी ना, ये सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करने वाली नहीं है। तो वही बता रहे हैं क्या कि ये चीज़ें कोर्ट के डोमेन से बाहर चला जाता है, ये जो जिम्मेदारी है ये लेजिस्लेचर की जिम्मेदारी है, समझ में आ रहा है? कोर्ट जो है वो एक तरह का इंटरप्रेटर है, वो कोई लेजिस्लेटर नहीं है, कोई लॉ नहीं बनाने वाला अथॉरिटी है। तो ये इन्होंने एक थोड़ी सी बात इन्होंने आपके सामने थोड़ी सी बात करी है, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने एक रीअसेसमेंट का भी एक, एक एग्जाम्पल लिया, दो ही एग्जाम्पल लिया इन्होंने समझाने के लिए कि सुप्रीम कोर्ट कैसे जो है ना लॉ को इंटरप्रेट कर रही है, जबकि टैक्स हमेशा लॉ द्वारा, अथॉरिटी ऑफ लॉ द्वारा ही इम्पोज किया जा सकता है। तो ऐसे इनकम टैक्स के रीअसेसमेंट की बात आई, तो इनकम टैक्स के रीअसेसमेंट की बात आई तो उसमें मतलब हाई कोर्ट ने ये साफ साफ बोला कि भाई ऐसा है कि मतलब इस पर क्लियर कट लॉज 2021 में बन गए हैं, क्लियर कट लॉज 2021 में बन गए हैं, क्लियर कट लॉज 2021 में बन गए हैं, तो आप जो है सर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप जो है उसके टाइमलाइन और ड्यूरेशन को बढ़ा दें, समझ रहे हो बातों की नहीं? तो उसी चीज़ पर इन्होंने जो है हाई कोर्ट ने इस चीज़ को मना किया कि चूंकि अब ये लॉ आ चुका है तो आपको इस लॉ के हिसाब से काम करना चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं नहीं, 2021 में भले लॉ आ गया हो लेकिन इसके सब्जेक्ट मैटर ये कहता है कि इसको हम लोग उससे पहले जो लॉस थे उसको भी हम अभी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये था, सीधी सी बात, कि जो लॉ की जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो basically it is an interpreter of the law, it is not the legislator, point number one. दूसरी एक और बात मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इसमें अब ये चाहिए कि अगर कोई भी तरह का इस टाइप की कोई चेंजेस लाती है लॉ तो सुप्रीम कोर्ट, तो उसको जो होना चाहिए वो अथॉरिटी ऑफ द लॉ पे ही होना चाहिए, लॉ को बाईपास नहीं करना चाहिए। देखिए बेसिकली बात यह है कि आपको कितना समझ में आया इससे मैटर नहीं कर रहा है, मैटर ये कह रहा है कि देखिए दो लॉज हुए हैं, इन्होंने एग्जाम्पल लिया है दो लॉज का, दो लॉज के एग्जाम्पल से इन्होंने समझाने की कोशिश किया है कि भाई देखो सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि जो लॉ कहता है उसी हिसाब से काम करे, उसका इंटरप्रिटेशन ऐसा ना हो जाए कि वो अपने आप में एक लॉ बन जाए, ऐसा नहीं करना चाहिए। Supreme Court is not a law making body, it's a interpreter body. ये बताने की आपको कोशिश की गई है इस आर्टिकल के थ्रू। समझ में आ गया आपको कि नहीं, है ना? तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए बहुत सारा कुछ आपका पॉइंट टू बी नोटेड नहीं है, पॉइंट टू बी नोटेड में बस यही है बाबू कि टैक्स को लेकर दो बातें हैं। टैक्स को लेकर आर्टिकल 265 ये कहता है, आर्टिकल 265 ये कहता है कि टैक्स जो है वो हमेशा विद अथॉरिटी ऑफ लॉ ही इंपोज करना चाहिए, imposed by the authority of law, point number one. दूसरी बात, टैक्स जो होना चाहिए वो क्लियर होना चाहिए, सर्टेन होना चाहिए। समझ लो बात को। ये दो बातें इन्होंने आपके सामने कर दी है। इसके बाद इन्होंने कहा है कि दो एग्जाम्पल देखने को मिला है, एक वन, एक जो एग्जाम्पल आपको देखने को मिला है वो है 153 सी को लेकर मिला है, 153 सी को मिला है, समझ में आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने इसको रेट्रोस्पेक्टिव लगा दिया जबकि ऐसा कुछ था नहीं। और दूसरी बात, 2015 में लॉ में चेंज आया था जिसके जो कि इनकम टैक्स के रीअसेसमेंट, रीअसेसमेंट को लेकर था। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि इसको, अ, जो पुराना लॉ, ये लॉ आने के बावजूद भी जो, जो इससे पहले लॉस था उसके हिसाब से जजमेंट दे दिया, जबकि ये लॉ आ चुका है। उन्होंने ये कहा कि इसका तो नोटिफिकेशन ही नहीं आया। तो ये दो वजह से ये दिखता है कि जो, जो हमारी जो हायर जुडिशरी है उनको थोड़ा सा जुडिशियल एक्टिविज्म में एक बात ध्यान रखना पड़ेगा कि वो एक इंटरप्रेटर, एक, एक इंटरप्रेटर है, समझ रहे हो बातों की नहीं, वो इंटरप्रेटर है, वो लेजिस्लेचर नहीं है, वो यूसर्प नहीं कर सकता पार, समझ रहे हो। तो क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, डिस्कस, नहीं ऐसे नहीं, there is a very thin line, there is a very thin line between, between judicial activism, activism and overreach. ठीक है, क्रिटिकली एनालाइज, 250 वर्ड्स, 15 मार्क्स, ये लिख कर आप भेज सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आर्टिकल मुझे, आ, विवेक काटजू जी का आर्टिकल था। अब इस आर्टिकल को समझने के लिए आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा दो तीन चीज़ें। देखिए सर, ऐसा है, नाइनटीन एटीज़ के जो जो दशक था, जो डिकेड था, उसमें ऐसा चल रहा था कि उसमें सिख मिलिटरिज्म बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। समझ में आ गया आपको? कुछ section of the Sikh community ऐसे थे जिन्होंने खालिस्तान एक सेपरेट कंट्री की डिमांड करी थी, और ऐसा इसलिए भी हुआ था क्योंकि एक्सटर्नल फोर्सेस लाइक पाकिस्तान और अदर कंट्रीज जो थे इस चीज़ को और फ्यूल भी कर रहे थे। समझ में आ गया? तो उन्हीं में से एक तबका ऐसा था जिनका नाम था भिंडरवाले, एक आदमी थे, वो उन्होंने इस मूवमेंट को बहुत हवा दिया कि भाई सिख के लिए एक सेपरेट कंट्री होनी चाहिए खालिस्तान। तो भिंडरवाले ने क्या किया कि रिफ्यूज ले लिया गोल्डन टेम्पल में। इस चीज़ को देखते हुए कि भाई मिलिटरिज्म बढ़ रहा है, भिंडरवाले उस चीज़ को और बढ़ा रहे हैं, तो इन्होंने क्या किया कि इंदिरा गांधी जी ने ऑर्डर दे दिया कि भाई भिंडरवाले को निकालिए और उसको इम्प्रिजन करना है। तो अब गोल्डन टेम्पल में क्या हुआ, मिलिट्री विलिट्री बुलाकर ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया। उसके तहत जो है काफ़ी गोल्डन टेम्पल डैमेज भी हुआ और भिंडरवाले को सर जी जो है वो मारा भी गया। क्योंकि वो गोल्डन टेम्पल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गया था, तो इससे क्या हुआ, सिख फीलिंग बहुत ज़्यादा जो है वो इम्पैक्ट हुई, अफेक्ट हुई जो था, उससे सिख फीलिंग में भड़काव हुआ, वो सिख की फीलिंग बहुत ज़्यादा हर्ट हो गई इससे कि भाई हमारा जो एक तरह का पिलग्रिमेज है उसको आपने तोड़ दिया। अब इसी को देखते हुए जो है इंदिरा गांधी जी के दो जो आपके बॉडीगार्ड्स थे, बॉडीगार्ड क्या है ना, गेट कीपर टाइप के आप कह सकते हैं, उन दोनों ने क्या किया, इंदिरा गांधी जी को मार दिया। इंदिरा गांधी जी को जब मार दिया तो immediate prime minister Rajiv Gandhi को बनाया गया। उन्होंने कह दिया कि सर जी ऐसा है, कोई बड़ा पेड़ गिरता है तो भूचाल तो होता ही है। अब ये चीज़ देखते हुए जो है दिल्ली में सिख राइट्स हो गए, जिसमें बहुत सारे सिख मारे भी गए। तो इस ये एडिटोरियल इसी कंटेक्स्ट में है, समझे। अभी क्या हुआ है कि आ, कनाडा में एक जगह है, समझ में आ गया, उसमें ब्रैम्पटन करके, ब्रैम्पटन, उसमें एक जगह है, वहां पर एक टेबलो निकला। टेबलो जानते हो क्या होता है? टेबलो मतलब होता है झांकी। आपने देखा होगा 26 जनवरी में कई सारी झांकियां निकलती हैं। तो उसमें क्या हुआ कि टेबलो जा रहा था, तो उसमें इन्होंने क्या किया, दिखाया क्या कि रिवेंज ऑफ 1984, आ, मतलब we will never forget it, ऐसे करके लिखा था। उसमें दो सिख के जवान थे, उन्होंने इन एक मतलब एक लेडी थी जो वाइट कप साड़ी में थी, उसको इन्होंने जो है गोली मारते हुए दिखाया। ये माना जा रहा है कि ये basically depiction of the Indira Gandhi assassination है। तो अब इसी पर इंडिया और कनाडा के रिलेशनशिप डिस्टर्ब हो जाएंगे। अब ऐसा क्यों किया गया, आप जरा समझिए इस बात को। अब जरा कनाडा के पॉलिटिक्स को समझिएगा तो उसके प्राइम मिनिस्टर का नाम है जस्टिन ट्रूडो। जस्टिन ट्रूडो जो है वो एक कोलिजन गवर्नमेंट वहां बनाए हुए हैं। उस कोलिजन के जो एक पार्टी है उसका नाम है new democratic party. New democratic party के जो लीडर हैं, समझ में आ रहा है, उनका नाम है जगमीत सिंह। जगमीत सिंह जो है वो खालिस्तानी सिंपथाइजर हैं, वो सिंपथाइज करते हैं। तो अब भाई जब इनकी पार्टी नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी पर डिपेंडेंट है तो वो तो इसको मतलब जो ये बोलेंगे उनके हिसाब से काम करना ही होगा। तो इस पर क्या हुआ कि जब ये मतलब जब ये टेबलो निकला तो फिर उसमें जयशंकर साहब जो थे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे होते, उनसे पूछा गया कि भैया ऐसा तो गड़बड़ है, ऐसा कोई भी कंट्री अगर इस टाइप के किसी प्राइम मिनिस्टर को मारा जाता है और उसका टेबलो झांकी निकलता है तो इसका मतलब उसको ग्लोरीफाई कर रहे हैं, इसका मतलब असैसिनेशन को बढ़ावा दे रहे हैं। इसी बात पर जो है जयशंकर साहब ने कहा कि देखिए ऐसा है कि कोई भी कंट्री को असैसिनेशन और वायलेंस को प्रमोट नहीं करना चाहिए, इससे दो कंट्रीज़ के बीच का जो रिलेशनशिप है वो बिगड़ता है। समझ में आ गया? उन्होंने ये बोला। हालांकि जयशंकर साहब ने ये बिल्कुल नहीं बोला कि वो इंदिरा गांधी हैं जिनका झांकी निकला हुआ था। गजब की बात यह है कि वहां के डिप्लोमेट ने ये बोला कि हाँ भाई इंदिरा गांधी को दिखाया गया था, we are very sorry for that, but यहाँ के जो जयशंकर साहब थे उन्होंने ये बात नहीं बोला। अच्छा, इस आर्टिकल में ये भी कहा गया कि ऐसा इसलिए भी किया गया ताकि वोट बैंक पॉलिटिक्स हो। देखिए अगर आप देखें तो कनाडा में 8 लाख लोग जो हैं वो एथनिक इंडियंस हैं, खास करके जो हैं सिख हैं ज़्यादातर उसमें से, और एक बड़ा तबका जो है सिख का वहाँ पे रहता है, और बहुत बड़ा तबका सिख, वहाँ का जो पॉलिटिक्स है वो सिख के अराउंड घूमता है। तो नेचुरली है कि आप हम उन वहाँ की जो पॉलिटिकल रेजीम है वो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करने वाली इसको लेकर। इसलिए आप देखिएगा अक्सर खालिस्तानी वोट बैंक को का इस्तेमाल किया जाता है। जस्टिन ट्रूडो ने फार्म प्रोटेस्ट पे बोलने की क्या जरूरत थी, आप बताइए। फार्म प्रोटेस्ट जो हमारे यहाँ हुआ था 3 फार्म लॉस को लेकर, वहाँ पर जो है 3 फार्म लॉस को लेकर जो फार्म प्रोटेस्ट हुआ था वहाँ पर उन्होंने क्या कहा था कि आ, कि जो है आ, ये फार्म प्रोटेस्ट जो है पंजाब क्षेत्र से हुआ था, तो पंजाब में सिख ज़्यादा रहते हैं, तो उन्होंने उसके बारे में बोलने की क्या ज़रूरत थी, आप बताइए। उन्होंने बोला कि ये जो फार्म फार्म प्रोटेस्ट हुआ है ये बहुत ज़्यादा मतलब नेशनल इंटरेस्ट में नहीं है वहाँ के, है ना। तो उन्होंने बोला कि भाई ये तो हमारा इंटरनल मामला था, तो जस्टिन ट्रूडो को बोलना ही नहीं चाहिए था, ये चीज़ उन्होंने कहा। इसी के रिस्पॉन्स में उन्होंने बोला कि आ, जो यहाँ का वहीं के जो मतलब कनाडा के ही एक मिनिस्टर थे, उन्होंने बोला क्या कि जो इंडिया और ईरान और रशिया जो है ये दूसरी कंट्री में इंटरफेयर करते हैं फलाना डिमाका। उसी पर हमारे जयशंकर साहब ने कहा उल्टा को चोर कोतवाल को डांटे, हम लोग कभी नहीं करते, वो लोग उल्टा हमारे मामले में दखल दे रहे हैं, उन्होंने हमारे फार्म लॉस के बारे में क्यों बोला जब हमारा इंटरनल अफेयर्स था। मतलब ये है, देखो मोटा मोटा मोटी ये है कि कनाडा में सिख बहुत भारी मेजोरिटी में है, बहुत भारी नम, भारी नंबर में है, और चूंकि वो बहुत भारी नंबर में है तो वो एक वोट बैंक का क्लॉट रखते हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी उनको दुखी करना नहीं चाहेगी, इसीलिए खालिस्तानी मूवमेंट और ये फार्म प्रोटेस्ट की बात बार बार उठाई जाती है। लेकिन किसी भी कंट्री को ये समझना चाहिए कि जो उन उस कंट्री में जो हो रहा है, जो घटनाएं घट रही हैं, उससे बायलैटरल रिलेशंस बिगड़ सकते हैं। जबकि इंडिया चाइना का बायलैटरल रिलेशन केवल इसी बात पर डिपेंड नहीं करता है, we are more dependent on many thing, जैसे कि कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट है, और इंडिया और चाइना में बहुत सारे ऐसे अदर देन, अ, ये जो आपके जो इश्यूज हुए हैं, इसके अलावा इकोनॉमिक सेक्टर में, एनर्जी सिक्योरिटी सेक्टर में बहुत सारी बातों पे हम लोगों ने कोलैबोरेट करने की कोशिश करी है। समझ में आ गया आपको कि नहीं? तो यही इंडिया कनाडा रिलेशनशिप के बारे में थोड़ा सा इस, अ, का, विवेक काटजू जी ने बताया है। अच्छा, क्या है, what are the point to be noted in this article? Point to be noted, पहली बात इन्होंने कही क्या कि 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ, ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ, ठीक है। इससे क्या हुआ, सिख फीलिंग, सिख फीलिंग जो है वो जो है इफेक्ट हुआ और हर्ट हुआ, ठीक। इसके बाद उन्होंने बोला क्या कि इसी को देखकर 1984 की ही इसी याद को लेकर प्रो खालिस्तानी सिम्पथाइजर जो हैं वहाँ पर, उन्होंने एक टेबलो निकाला, ठीक है। उसमें दिखाया गया कि इंदिरा गांधी के असैसिनेशन को दिखाया गया, इससे बताया गया कि इंडिया और कनाडा के रिलेशनशिप इम्पैक्ट कर सकते हैं इससे। क्यों? क्योंकि कभी भी वायलेंस को प्रमोट नहीं करना चाहिए। समझ में आ रहा है? अगर आज की डेट में आप असैसिनेशन को प्रमोट कर रहे हैं तो कल के डेट में आपके यहाँ भी हो सकता है ये चीज़। समझ में आ रहा हो? इंडिया कनाडा का रिलेशनशिप केवल यही नहीं है, कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट है और इकोनॉमिक टाइज है दो कंट्रीज़ के बीच में। समझ में आ रहा है? तो इस सब चीज़ों से बचना चाहिए ताकि दोनों कंट्रीज़ के बीच में रिलेशनशिप ना बिगड़े। समझ में आया? तो इस पर हमने बहुत सारे क्वेश्चन दिया है, तो अभी मैं इसमें क्वेश्चन नहीं दूंगा, बार बार एक ही चीज़ पर लिखना अकलमंदी नहीं है। ओके, अच्छा, where anyone can be caused of sedition. अब ये क्या है समझो, सेडिशन का मतलब क्या होता है? Section 124 A of Indian Penal Code sedition से डील करता है। 124 ए ये कहता है कि कोई भी बात कही गई हो या लिखी गई हो या विजुअल एक्सप्रेशन करी गई हो जिससे गवर्नमेंट ऑफ द डे को थ्रेट हो सकता है और वायलेंस प्रमोट हो सकता है, ऐसी चीजें सेडिशन के देशद्रोह के नम, के दायरे में आती है। तो सेक्शन 124 जो होता है वो बेसिकली सेडिशन या देशद्रोह में आता है। अब अभी जो है two seven, two seventy ninth law commission का एक रिपोर्ट आया, उसने तीन रिकमेंडेशन सेडिशन को लेकर दिए। पहला रिकमेंडेशन ये था सर, ध्यान सुनिएगा, पहला रिकमेंडेशन सेडिशन को लेकर ये था कि सेडिशन को डिफाइन किया जाए, और उन्होंने सजेशन दिया कि सेडिशन डिफाइन करने का एक मतलब एक चीज और भी उसमें जोड़ा जाना चाहिए सेडिशन में, कि केवल वायलेंस हो तभी नहीं, अगर even though there is an incitement to the violence तब भी उसको सेडिशन के अंदर ले आना चाहिए। अब देखिए कितनी, कितना बवाल है इसमें।
अब मैं आपको बताऊंगा आगे कि कैसे ये खतरनाक हो सकता है इंसाइटमेंट टू द वायलेंस। तो पहला इन्होंने एक सजेशन दिया कि भाई देखो, इंसाइटमेंट टू द वायलेंस या इंक्लिनेशन टुवर्ड्स द वायलेंस भी अगर हो तो भी उसको सेडिशन ट्रीट कर देना चाहिए। दूसरा इन्होंने कहा कि जो मिनिमम सेंटेंस होना चाहिए that has to, that should be increase from 3 year to 7 years, 3 साल से 7 साल बढ़ा देना चाहिए। दूसरा इन्होंने ये कहा। तीसरा इन्होंने कहा कि जो एफआईआर लिखने वाली बॉडी होनी चाहिए वो या तो इंस्पेक्टर होना चाहिए, इंस्पेक्टर से ऊपर के रैंक का होना चाहिए, और वही प्रिलिमिनरी इंक्वायरी भी वही करेगा। अब देखो बवाल क्या है। एक तो वैसे ही आपको पता है कि सेडिशन लॉ बहुत ड्रेकोनियन और कंट्रोवर्शियल माना जाता है, पॉइंट नंबर 1। हमारी इंडियन हिस्ट्री में भी महात्मा गांधी सेडिशन लॉ में पकड़े गए थे, लाला लाजपत राय भी सेडिशन लॉ में पकड़े गए थे। तो ये कॉलोनियल रिजीम से आया है। इसका मेन पर्पस ही यही था कि इंडियन सब्जेक्ट्स को सब्जुगेट करना, ताकि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट अपनी सुप्रीमेसी दिखा सके। वही जो कॉलोनियल लिगेसी है वो हम अभी तक कैरी कर रहे हैं, पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, चूंकि ये ड्रेकोनियन लॉ है, इसे अक्सर इस्तेमाल हम लोग किस लिए करते हैं, इसे अक्सर इस्तेमाल किया जाता है government of the day dissent को कर्व करने के लिए। मान लीजिए मैंने कहा क्या है हमारी सरकार अच्छी नहीं है, ये कर रही है, वो कर रही है, देश में तना, देश में जो है कम्युनल लाइट कर रही है। अब इससे क्या हो सकता है कि सरकार को अच्छा नहीं लगेगा कि आपने ये बात कही, तो अब सरकार क्या कर सकती है आपके अगेंस्ट? सरकार क्या कहेगी, अच्छा ऐसा तुम्हारे इस बात से लोग भड़क सकते हैं, हिंसा हो सकती है, इसलिए तुम्हें अरेस्ट करते हैं। Sir ji, incitement to the violence जो होता है वो बहुत वेग कॉन्सेप्ट है। आप कैसे पता करेंगे कि कौन सा वायलेंस होगा या कौन सा वायलेंस हो सकता है फ्यूचर में? अब वो भी इंस्पेक्टर रैंक कैसे बता सकता है भाई, ये तो जुडिशरी का काम होना चाहिए। तो इस तरीके से आपने जो इंसाइटमेंट टू द वायलेंस अगर आप ये कह रहे हो या इंक्लाइन टुवर्ड्स द वायलेंस कह रहे हो कि इसे सेडिशन लॉ में ले आना चाहिए, इससे और कुछ नहीं होगा, इससे जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो डिसेंट है ना वो कर्ब होगा, डिसेंट हटेगा। तो इसीलिए उन्होंने बोला कि ये ठीक नहीं है। ये जो टेंडेंसी वर्ड जोड़ा गया ना कि टेंडेंसी फॉर द वायलेंस, इसको नहीं प्रमोट करना चाहिए, ये चीज़ ठीक नहीं है। Tendency is a loose formulation, इसका मिसयूज हो सकता है, समझ में आ रहा है, ये हम लोगों ने देखा। और प्लस पुलिस में इंस्पेक्टर रैंक को आप बता रहे हो कि वो जो है डिसाइड करेगा प्रिलिमिनरी इंक्वायरी, समझ में आ रहा है, जो कि आपको पता है कि कितना पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, इसीलिए ये चीज़ें ठीक नहीं है, समझ में आ गया, इंडियन डेमोक्रेसी के लिए ठीक नहीं है। तो इस टाइप के जो अमेंडमेंट होना चाहिए वो क्लियर होना चाहिए कि देखिए इससे पहले खड़क सिंह केस था, केदारनाथ सिंह केस था, सब में ये बात क्लियर कट था कि तब तक सेडिशन नहीं माना जाना जब तक कि वायलेंस ना हो जाए। ये बोल रहे हैं कि वायलेंस ना हो जाए, ये तो दूर की बात हो गई। आपको ऐसा लगता है कि वायलेंस हो सकता है, अब ऐसे तो मुझे किसी भी बात पे लग सकता है। आपने मेरा नाम ले लिया चिल्ला के तो मुझे लगेगा अरे तुम तो लड़ाई कर सकते हो मेरे से, तो तुमको हम पकड़ के सेडिशन में डाल देंगे।
थोड़ी सी दिक्कत है, प्रॉब्लमेटिक है, इस चीज़ को थोड़ा सा जो है बहुत केयरफुल केयरफुल होकर इसको इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। Blinken says the economic ties centre of India US strategic partnership. अब देखिए सर, आजकल तो पता ही है आपको US and India is coming close together. इसका बहुत बड़ा कारण चाइना खुद है। समझ में आ रहा है कि इंसर्कलिंग थोड़ा किया जाता है, तो चाइना को अलूफ रखने के लिए हम ये कोशिश करते हैं कि हमारा भी जो है एक तरह का अलायंस ना हो तो कम से कम पार्टनरशिप हो, क्योंकि we don't believe in alliance formation. तो आ, इंडिया अगर इंडिया का यूएस अलॉन्ग विथ जापान और ऑस्ट्रेलिया, इन सब का अगर आप देख लें, अगर इनका कोलिजन हो जाए तो आप ये चारों के चारों एक्सिस जो है they can combat with the China axis, right? China और रशिया एक्सिस को कर सकता है। तो कल के डेट में अगर कोई मेजर सुपर पावर जैसा चाइना इमर्ज कर रहा है, हम चार मिलके जो है इसको थोड़ा दबा सकते हैं। समझ में आ रहा है आपको? तो इसी वजह से जो है यूएस और इंडिया का रिलेशनशिप जो है देखा जा सकता है इसी प्रिज्म में। तो अभी अभी आ, जो यूएस प्रेसिडेंट है उनके कहने पर हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर है वो गए हैं वहाँ पर, उन्होंने वहाँ पर जो है यूएस कांग्रेस में जाकर जो है उन एक ज्वाइंट सेशन भी करवाया गया है, ठीक है। तो ये दिखाता है कि दो कंट्रीज़ के बीच में बहुत रिलेशनशिप, और दो कंट्री के बीच में रिलेशनशिप तब तक सही नहीं हो सकता जब तक दोनों में इकोनॉमिक टाइज ना हो। समझ में आ रहा है? हालांकि I am not very favourable in when it comes to US India relationship, क्योंकि यूएस जो है ना बहुत ज़्यादा जो है uh, वो रियलिस्ट फॉरेन पॉलिसी अपनाता है। जहाँ तक उसका बेनिफिट होगा, जहाँ तक गेन होगा, वहीं तक वो अपना रिलेशनशिप रखेगा। समझ में आ रहा है? इसके रिलेशनशिप में किसी भी तरह का कोई आ, मतलब ऑब्जेक्टिविज्म नहीं है, मतलब कोई बहुत आप आइडियल फॉरेन पॉलिसी नहीं बोल सकते हैं इसको, काफ़ी रियलिस्ट बेस्ड है। अच्छा, आगे क्या है हमारा? आगे है no CERT In update yet on CoWIN data leak. Actually क्या हुआ, आपको पता होगा कि हम लोग जब वैक्सीन लगाते थे कोविड नाइन्टीन का, तो उसमें हम लोग कोविन साइट पर, जो कोविन जो था उसमें जाकर रजिस्टर वगैरह कराते थे। ऐसा पता चला है कि जो जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो मिनिस्टर, उन्होंने कहा है कि ऐसा मालूम, ऐसा प्रतीत हुआ है कि कोविन का डेटा जो है वो ब्रीच हुआ है। समझ में आ रहा है? अब देखिए सर, ये तो डिजिटल गवर्नेंस के साथ सबसे बड़ी समस्या है। जब भी आपका डेटा किसी एक साइट पर या किसी एक डेटा स्टोरेज पर रहेगा, हाई चांसेस कि वो ब्रीच होगा। समझ में आ रहा है? Under the Puttaswamy case article 21 ये कहता है कि privacy is one of the fundamental right. समझ में आ गया? अब देखिए ये तो रहा ही है कि जो cyber security versus national interest, ये दोनों का कन्फ्लिक्ट रहता ही है। तो ये बात सही है कि प्रिवेसी बचा हुआ रहना चाहिए, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम डिजिटल गवर्नेंस ना, ना करें। हाँ, कोविन से कैसे डेटा ब्रीच हुआ है इसकी खोज जरूर होनी चाहिए, और सर्ट इन कर रही है, अभी तक कोई अपडेट नहीं है। आपके प्रीलिम्स के लिए सर्ट इन बहुत मतलब इंपॉर्टेंट एजेंसी मानी जाती है। इसे कहते हैं computer emergency response team India. इसका, इसकी जिम्मेदारी है कि ये भारत में जो भी साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड ब्रीचेज होते हैं उसको ये देखती है, सबसे फ्रंट लाइन एजेंसी मानी जाती है। समझ में आ गया? तो इसको आप लोग देख सकते हैं। इसके फॉर्मेशन कब हुआ था, whether it is a statutory body और नॉट, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अच्छा, have to take artificial governance global. देखिए आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है it's a new thing, new big thing. Artificial intelligence जैसे चैट जीपीटी वगैरह आ गया है, इसमें दिखा है कि जो ह्यूमन लाइक इंटेलिजेंस जो है with the with the use of cybernetics and computers जब हम लोग करने लगे तो उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। जैसे कि हम लोगों ने देखा है ड्राइवरलेस कार हो गए, और वेरियस एस्पेक्ट में हमने कोई क्वेश्चन दिया उसने लिख दिया। जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होते हैं, म्यूजिक बना सकता है, गाना गा सकता है, कुछ भी कर सकता है, समझ में आ रहा है। अब इसको लेकर बड़ा एप्रीहेंशन है। अभी अभी क्या हुआ था, कुछ दिन पहले आपको पता है कि रेसलर्स प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो उन्होंने एक सेल्फी लिया था, तो सेल्फी में वो लोग बहुत दुखी थे। अब with the help of the artificial intelligence सबको हंसते हुए दिखा दिया। तो ऐसे करके कई सारे मॉर्फ इंटेलिजेंस हो रहे हैं जो डीप फेक की मदद से दिखाए जा रहे हैं with the use use of artificial intelligence. देखो every side every coin has a two sides, एक पॉजिटिव होता है एक निगेटिव। जब न्यूक्लियर एनर्जी भी आ रही थी तब भी हमने देखा था कि उसके पॉजिटिव इंपैक्ट्स भी थे, निगेटिव इंपैक्ट्स भी थे। अब हम किन इंपैक्ट्स को पकड़ते हैं वो चीज़ हमें देखना है। तो इसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के निगेटिव जो इम्पैक्ट्स हैं उसको रेगुलेट करने के लिए जो है हैप मतलब एजेंसी आई है, ये है आपका बेसिकली जी सेवन द्वारा ये किया गया है, समझ में आ गया, जापान में। इसे क्या कह रहे हैं, इसका क्या पूरा नाम है, इसका नाम है हिरोशिमा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोसेस। इन्होंने कहा है कि हम ओ ई सी डी स्टैंडर्ड्स के हिसाब से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट करेंगे। समझ में आ गया, ये जी सेवन का है। आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि हैप किस में आया था, जी ट्वेंटी का है क्या। आजकल जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी जो बहुत करते रहते हैं, तो आपके प्रीलिम से पूछ देगा कि अच्छा बताइए जी ट्वेंटी का इनिशिएटिव है, आप कहेंगे नहीं ये जी सेवन का इनिशिएटिव है। अच्छा एक और बात आप मुझे बताना कि वेदर जी सेवन में जो जितनी कंट्रीज़ हैं क्या वो जी ट्वेंटी में कंट्रीज़ हैं या नहीं है, आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। ठीक, this is all for today. We have discuss three major editorials, ठीक है, related to the India Canada relationship, Supreme Court judicial activism. इसके अलावा हम लोगों ने आज जो है uh, कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड भी कुछ पढ़ा। तो it's a very comprehensive DNA, ठीक है। अगर आप uh, को ये डीएनए अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you all of you, bye bye.